तो codeforces में हम अपनी एक प्रोफाइल बनाते हैं जिसको यूज़ करके हम कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट करते हैं और हमारी रेटिंग, रैंकिंग और इवन कलर जो मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था वो भी चेंज होता है। तो होप आपने पार्ट वन देख लिया होगा, नहीं देखा है तो आप देख लें एक बार चैनल पे जाके। तो ये पार्ट टू है, हम यहाँ पे प्रोफाइल्स को कंपेयर करने वाले हैं। तो कटप्पा वर्सेस बाहुबली मैं कहूँगा इसको। और यहाँ पे जाहिर सी बात है कटप्पा मैं हूँ, जो कि एक बेकार कोडर है, जो कि जिसको एकदम न्यूबी है, उसको नहीं आता है कुछ। और वहीं हमारे बाहुबली की बात करें तो tourist भाई, tourist भाई ने भौकाल मचा रखा है एक तरह से, ठीक है। इनकी प्रोफाइल देखने देखते ही बनती है। तो tourist जो हैं, जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया था tourist के बारे में, ये जो है एक टाइप का हम प्रोडिजी कह देते हैं। ये एक ऐसे व्यक्ति जिनमें कोड करने की इतनी क्षमता है, इतनी कला है कि बचपन की उम्र से, जैसे कुछ होते नहीं हैं लोग जो बचपन की उम्र से मेहनत करते हैं और इस मुकाम पे होते हैं, मतलब ये व्यक्ति आईसीपीसी के वर्ल्ड फाइनलिस्ट चार साल से बनता आ रहा है। जैसे गोल्ड मेडल जीतते हैं वैसे जीतता आ रहा है, यानी हर कॉन्टेस्ट, हर कॉम्पिटिटिव कोडिंग का प्लेटफॉर्म इनके हाथ में है, यानी जहाँ पे भी जाते हैं ये फर्स्ट आ जाते हैं। तो हमारे केशव जी यानी कटप्पा एक टाइप का, ये व्यक्ति न्यूबी हैं। कब से? पिछले तेईस महीनों से, ट्वेंटी थ्री मंथ से, ठीक है, यानी दो साल होने वाले हैं। दो साल से ये न्यूबी ही हैं। और शुरू में इनका आप ग्राफ देख सकते हैं कि पहले ये प्यूपिल थे, है ना। तो पता कैसे चलता है, आप कॉन्टेस्ट रेटिंग में जाएं, यहाँ पे फोर ट्वेंटी एट लिखा है। तो मैक्स यानी मैक्सिमम जो मेरी एबिलिटी दिखी है वो है प्यूपिल, और वन थ्री सेवन नाइन इतनी थी मेरी उस टाइम कॉन्टेस्ट रेटिंग। अब पहुंच चुकी है फोर ट्वेंटी एट पे। यानी आपको पता चल गया है कि तुक्का हर बार नहीं लगता और इंसान की हकीकत सामने आई जाती है। तो प्यूपिल से व्यक्ति को सीधा न्यूबी आने में ज़्यादा टाइम नहीं लगा, तेरह कॉन्टेस्ट में ही पता चल गया, ठीक है। अभी मैं आपको बताऊंगा कैसे पता चलता है। बात कर लेते हैं हमारे बाहुबली जी यानी tourist जी की। ये व्यक्ति Legendary Grandmaster है। जैसे कि मैंने आपको बताया पहले वाली प्रोफाइल में न्यूबी था वो, है ना, ग्रे कोडर था, न्यूबी था। ये है red coder, legendary grandmaster. तो आपको देख सकते हैं इनकी प्रोफाइल के नीचे लिखा है two thousand eighteen, two thousand fifteen, तो फाइव ईयर पूरे हुए, then eight years पूरे हुए, और ये पिछले बारह साल से यहाँ पे हैं, यानी बारह साल से तहलका मचा रहे हैं।
लगभग ये जो वेबसाइट है codeforces, ये बनी कब थी? लगभग 2006 के आसपास ऐसा कुछ बनी थी या उससे भी बाद में। तो tourist जी का असली नाम है हमारा Gennady Korotkevich, ठीक है। और ये हमारे स्टार प्लेयर हैं, यानी इनकी कॉन्टेस्ट रेटिंग 3819 है, जो कि हाईएस्ट रेटिंग 3822 है। और ये तब से अपनी रेटिंग को बरकरार करे हुए हैं और इनकी हाईएस्ट रेटिंग है पूरे codeforces में। इनकी शक्ल याद रखें और न जाने अभी देखिए अभी भी ऑनलाइन है, ऑनलाइन नाउ लिखा हुआ है लास्ट विजिट में। इनके फ्रेंड्स देखिए थर्टी सिक्स के फ्रेंड्स। और रही बात हमारे केशव भाई की, तो केशव के भाई का एक ही दोस्त है जो कि उसका क्लास में, जो उसका स्कूल में पढ़ता है। केशव एक टाइप का तुम्हारी तरह ही व्यक्ति है जो एक आम बच्चा है, एक कॉलेज में पढ़ता है, कोडिंग के लिए ट्राई कर रहा था वो, और उसके पास ना नॉलेज, ज़्यादा नॉलेज है और ना वो ज़्यादा नॉलेज लेना चाहता है, क्योंकि आजकल सब कुछ मिल रखा है, है ना। ना उसका एक भी कंट्रीब्यूशन है, ना उसका सिर्फ एक फ्रेंड है। फोर्टी सेवन आवर्स अगो लिखा हुआ आ रहा है, है ना। आगे चेंज हो जाएगी रेटिंग, लास्ट विजिट कब है। तो ये सारी चीज़ें हैं। उसकी ब्लॉग एंट्री भी ज़ीरो थी। यहाँ देखिए कंट्रीब्यूशन 170 प्लस है, रजिस्ट्रेशन 12 साल अगो है और इवन ब्लॉग एंट्रीज 32 हैं। ग्राफ की बात करते हैं। ग्राफ में आप देख सकते हैं किस तरह से इन भाई का ग्राफ जो है वो 1400 से चलते चलते नीचे जाके एकदम डिस्टर्ब हो जाता है, एकदम ही गहरे कुएं में चले जाते हैं। तो ग्राफ का जे कर्व नीचे की ओर चला गया। तो ये बन गए हमारी न्यूबी। बात करते हैं tourist भाई की। tourist भाई जो हैं वो अपनी ही लाल रंग की दुनिया में मशहूर हैं और एकदम खून से भी गाढ़ा लाल रंग पे हैं वो, और इस रेटिंग तक तो ग्राफ तक नहीं पहुंचा। मतलब codeforces ने भी अपने हाथ खड़े कर लिए कि इससे आगे रेटिंग अगर होती तो वो भी ज़रूर इनको मिलती। और ये इनकी जगह जो है ये लाल पे ही है तब से। और ऐसी कोई ख़ास बात नहीं होती इन व्यक्तियों में जो कि इतने ख़ास हो जाते हैं। ये जब ये काम तब करते हैं जब तुम सो रहे होते हो, और जब तुम जग रहे होते हो तब तो काम करने का समय ही होता है, है ना। तो समझ गए होगे मैं क्या बोल रहा हूँ। तो इन्होंने आज तक 1700 यानी वन सेवन डबल ज़ीरो प्रॉब्लम्स को सॉल्व करा है और पिछले साल 286 प्रॉब्लम्स को सॉल्व करा था। रही बात केशव भाई की, तो इन्होंने सिर्फ 28 प्रॉब्लम्स को सॉल्व करा है और 23 प्रॉब्लम्स को पिछले साल करा था, यानी इस साल सिर्फ 8 प्रॉब्लम सॉल्व करी हैं और आधे से ज़्यादा प्रॉब्लम्स इनकी कॉपी पेस्ट रही होंगी, इसलिए इनकी नॉलेज का इतना पता चल रहा है। एक प्रॉब्लम सॉल्व करी एक महीने पहले और 3 दिन में लगातार प्रॉब्लम सॉल्व करी। तीन डे, थ्री डेज़ का मैक्स है और 2 डेज़ in a row last year और एक one day in last month. तो आप इनका हीट मैप देख सकते हैं, बहुत कम जगह पे ग्रीन दिख रहा है। और बात करते हैं tourist भाई की, तो इनका भी है ग्रीन, मगर जब भी है डेडिकेट डेडिकेटेड रहे। तो कुछ लोग ऐसे होते हैं कि जो अपने आप को समय देते हैं और डेली देते हैं, तो उनका डेली ग्रीन रहता है। मगर कुछ होते हैं जो एकदम बैठ के, एकदम आराम से बैठ के एक ही दिन में इतना कर देते हैं जितना वो एक हफ्ते में नहीं कर पाते। तो हमारे tourist भाई इसी प्रकार के हैं। इन्होंने जब भी प्रॉब्लम की है एकदम बैठ के बढ़िया से की है, और हाल ही में भी इन्होंने बहुत सारी प्रॉब्लम्स को ट्राई करा है। कुछ दिन ये लगातार रहे थे, कम प्रॉब्लम्स करी। कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट करना इनका डेली लगा रहता है, और इनके लिए सिर्फ डिव वन की, डेफिनेटली डिव वन के, इवन ये कॉन्टेस्ट के क्वेश्चन बनाते हैं, यानी इनका अलग ही लेवल चल रहा है, है ना। हम कॉन्टेस्ट के क्वेश्चन में इतना दिमाग लगाते हैं, ये क्वेश्चन में अपना क्वेश्चन बनाने में अपना टाइम लगाते हैं। रही बात हमारे केशव भाई की, तो इनके बारे में थोड़ा और बात कर लेते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ब्लॉग्स लिखा है, टीम्स लिखा है, सबमिशन लिखा है, कॉन्टेस्ट लिखा है। तो कॉन्टेस्ट पे क्लिक करते हैं। तो जैसे ही कॉन्टेस्ट पे क्लिक करा, पता चला कि इन्होंने सिर्फ तेरह कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट किया है, और उन तेरह में आप देख सकते हैं किस तरह से इनकी रेटिंग चेंज हुई है। अभी हाल ही में इन, इनका दिमाग चल पड़ा था तो एक क्वेश्चन सॉल्व कर पाए थे ये, इसलिए प्लस फाइव पॉइंट मिले हैं। बाकी हर जगह minus ninety one, ninety six, even आप देख सकते हैं जो तीसरा कॉन्टेस्ट इन्होंने पार्टिसिपेट किया उसमें तो इनकी एकदम हालत ख़राब हो गई, क्योंकि पहला कॉन्टेस्ट जब इन्होंने पार्टिसिपेट किया तो ये प्यूपिल बन गए थे बिना क्वेश्चन को सॉल्व करे, नेगेटिव होने के बाद भी। ये शुरू में प्यूपिल ही थे, मगर उसके बाद इनकी हकीकत सामने आई जब लगातार नेगेटिव होते गए। ये क्योंकि यही होता है, अगर आप कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट कर लेते हैं और क्वेश्चन सॉल्व नहीं कर पाते तो आपकी रैंकिंग कम हो जाती है। तो इस चीज़ से भी बच के रहें। तो प्यूपिल से सीधा आगे न्यूबी पे, और अभी तक न्यूबी ही हैं। तो इन्होंने गिनती के सिर्फ तेरह कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट किया, उसमें से भी लगभग एक दो तीन चार, सिर्फ चार कॉन्टेस्ट में ही एक क्वेश्चन कर पाए, यानी एक क्वेश्चन से ज़्यादा तो ये सोच ही नहीं सकते, वो भी तुक्के से हो जाते हैं या किसी से पूछ लेते हैं। तो ये थे हमारे भाई केशव भाई। अब बात करते हैं हम अपने tourist भाई की। तो इन्होंने दो सौ तीन कॉन्टेस्ट्स करे हैं और केशव भाई पिछले दो साल से लगे पड़े हैं और यहाँ पे tourist भाई पिछले बारह साल से। तो इन्होंने दो सौ तीन कॉन्टेस्ट करे हैं और आपको जानकर हैरानी होगी कि ये एक बारी में छः क्वेश्चन कर देते हैं, नौ क्वेश्चन कर देते हैं, पाँच सात छः पाँच छः आठ नौ, यानी सोच रहे हो, मतलब अगर आप कॉन्टेस्ट आपने देखे होंगे codeforces के तो लगभग मान लो कि उसमें छः ही क्वेश्चन होते हैं और वो छः के छः कर देते हैं। नौ क्वेश्चन होते हैं कॉन्टेस्ट में तो नौ के नौ कर देते हैं।
है ना। तो इस तरह से चलता है इनका गेम। और इवन छः क्वेश्चन करने पे भी इनकी रेटिंग चेंज कितनी होती है, माइनस थ्री। यानी अगर हम छः क्वेश्चन करते हैं तो हमारा ग्राफ तो एकदम इतना तेज़ हो जाएगा। यही तो होता है अगर आप बड़े लेवल पे खेलते हो तो। खेलने का मतलब यहाँ कॉम्पिटिटिव प्रोग्रामिंग का है। तो ये जितने भी क्वेश्चन करते हैं इनके लिए कम है, उतना ही कम है, क्योंकि इनका इस तरह से लेवल पहुँच चुका है कि क्या बताएं। तो 203 कॉन्टेस्ट में इन्होंने पार्टिसिपेट किया है और हर बार इनकी रैंकिंग बदली है। और यहाँ आप देख सकते हैं अभी तक रैंकिंग नहीं बदली क्योंकि ये लाल पे ही चल रहे हैं। तो ये 73 कॉन्टेस्ट पे Legendary Grandmaster बने थे और ऐसे करके इनका सफ़र रहा शुरू से। इनकी एक ख़ास बात और है कि इनमें एक और ऑप्शन है कॉन्टेस्ट के बाद प्रॉब्लम सेटिंग का, यानी इन्होंने प्रॉब्लम्स इवन सेट कर रखी हैं। बहुत सी प्रॉब्लम्स आप जो करते हैं codeforces में वो इनकी then है। तो आप देख सकते हैं कि इनका पहला कॉन्टेस्ट जो था वो code codeforces beta round two था, जहाँ पे वो आते ही एक्सपर्ट बन गए। आते ही यानी सिर्फ दो क्वेश्चन करे इन्होंने और एक्सपर्ट से कैंडिडेट मास्टर और न जाने क्या क्या इंटरनेशनल मास्टर तक बन गए। तो अगर आपको इनकी इनकी जर्नी के बारे में जानना है तो आप यहाँ पे क्लिक कर सकते हैं। जो वन के बाद लिखा है, यानी जितने भी ब्लू कलर में हो रखे हैं ये सारे कॉन्टेस्ट जो हैं, आप इन पे क्लिक करेंगे ये कॉन्टेस्ट खुल जाएंगे। आप यहाँ पे देख सकते हैं इनके क्वेश्चंस को, साथ ही साथ इनके इवन tourist किस तरह से क्वेश्चंस को सॉल्व करते हैं, अप्रोच करते हैं, और इनके आंसर्स, इनके सॉल्यूशंस वो भी दिख जाएंगे आपको। रही बात हमारे केशव भाई की, तो इनका क्या है, यहाँ पे सिर्फ तेरह क्वेश्चंस, तेरह कॉन्टेस्ट्स इन्होंने पार्ट करें और कॉन्टेस्ट नंबर फोर यहाँ पे इनका एक क्वेश्चन बड़ी मुश्किल से हुआ था। और आप क्लिक करेंगे कोई से भी कॉन्टेस्ट पे और क्वेश्चन लगाने की ट्राई करेंगे तो लग जाएंगे। इवन जो अच्छे कोडर होते हैं वो यही करते हैं कि दूसरों के सॉल्यूशन से भी सीखते हैं, ठीक है। तो आप जो है अपनी जर्नी को कंटिन्यू रखें। यहाँ पे किसी की बुराई करना या किसी को एक्सट्रीमली अनबिलीवेबल बताना नहीं था कि tourist जो है वो इतने तगड़े कोडर हैं और यहाँ पे एक आम इंसान जो है वो गरीब परिवार इंसान जो है वो ऐसा करता है, है ना। ये गरीब वरीब तो छोड़िए, सब मेहनत का कमाल होता है। तो यहाँ पे था आपको कि किस तरह से जर्नी की शुरुआत होती है। और अभी ऐसा नहीं है कि किसी की काबिलियत छुपी रहती है, कोई कुछ कर नहीं पाता है। ये मत भूलिए कि यहाँ पे इनके सिर्फ दो ही साल लगे हैं और उनके बारह साल यानी दस साल और हैं। दस साल में क्या नहीं बदल जाता। और मेहनत का फल जो है वो कभी ना कभी तो मिलता ही है। तो आप जैसे कि देख सकते हैं इनकी कोई मेहनत नहीं है, ये ना एक कंसिस्टेंट है ना कुछ है। और वहीं हमारे tourist भाई दिन रात लगे रहते हैं और जब भी कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट करते हैं हमेशा बड़ा एम रखते हैं। तो मेहनत पे होता है सब कुछ। बहुत सारे इंडिया के, इवन इंडिया के कोडर्स जो हैं वो बहुत हाई लेवल पे हैं और जो भी हैं इसमें रजिस्टर्ड उन सबको कहीं ना कहीं बड़ी कंपनी में प्लेस हो रखे हैं वो, गूगल जैसी कंपनी में। तो आपकी इंस्पिरेशन के लिए, आपको मोटिवेट करने के लिए और थोड़ा दुख की खबर भी सुना देता हूँ। जैसे कि हम बोलते हैं कि गोल्ड मेडल इंडिया को क्यों नहीं आता ओलंपिक्स में, और ये चाइना ही सारे मेडल क्यों ले जाता है, तो यहाँ पे आप गोल्ड मेडल ला सकते हैं क्योंकि ये चीज़ आपके हाथ में है, है ना। आप बोल दूसरों को हमेशा ब्लेम करते हैं, सिस्टम को हमेशा ब्लेम करते हैं, तो आज आपके लिए ये मैं आपको समझा रहा हूँ कि असल में हो क्या रहा है। codeforces में वन से लेकर 268 तक, यानी 208 लोग जो हैं वो दूसरे देश के हैं और सबसे ज़्यादा चाइनीज़ लोग हैं, यानी इन्होंने ये ग्रैंड मास्टर बने फिर रहे हैं अपनी मेहनत के बलबूते पे डेफिनेटली। और इंडिया जो है 268 नंबर पे है अभी, यानी सभी कंट्रीज़ की लिस्ट में इंडिया 268 नंबर पे है। उसमें से भी ये क्षितिज सोडानी जो भी व्यक्ति हैं ये हैं हमारे ग्रैंड मास्टर। तो ये सारी लिस्ट है हमारे इंडिया के ग्रैंड मास्टर्स की, और लगभग ग्रैंड मास्टर की लिस्ट में तो बहुत कम लोग हैं, गिने चुने आठ दस, और इनमें से आप बहुत से लोगों को जानते भी होंगे। हेल्दी यूजी का तो खुद का चैनल भी है, है ना, आप जानते होंगे ये, ये हम लाइव कॉन्टेस्ट को सॉल्व करते हैं। तो ये चीज़ मैं निकाला कैसे, आपको codeforces पे जाना है, रेटिंग पे जाना है, कंट्री पे इंडिया लिख देना है। तो इंडिया के sixty thirty six thousand users ने अपना कंट्री रजिस्टर करवा रखा है। ऐसा नहीं है इंडिया में बहुत सारे यूज़र्स डेफिनेटली होंगे जो कोडिंग सीख रहे होंगे, मगर उन्होंने रजिस्टर नहीं करवाया होगा कि किस शहर में रहते हैं, कौन से कॉलेज में पढ़ते हैं, ये सब नहीं लिखा होगा, है ना। हम, हम भी भूल जाते हैं लिखना। तो इनमें से ये सारे लोग हैं हमारे बहुत हाई लेवल के। तो मैं आपको ये इसलिए दिखा रहा हूँ कि आपको मोटिवेशन मिल सके। क्षितिज सोडानी जो भी व्यक्ति हैं ये आप देख सकते हैं, इन्होंने भी अपना दो साल पहले, ये देखिए जीते जाते एग्जाम्पल, दो साल पहले शुरू करा था और लगातार मेहनत कर रहे हैं पूरा। आप इनका हीट मैप देखिए कितना ग्रीन हो रखा है, सेवन सिक्सटी फाइव प्रॉब्लम्स करी है और हर प्रॉब्लम ने इनको एक कदम आगे बढ़ाया है। कुछ होते हैं क्वांटिटी प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं धड़ल्ले से, है ना, कुछ होते हैं क्वालिटी वाले। तो ये हैं क्वालिटी वाले व्यक्ति, अभी भी ऑनलाइन नज़र आ रहे हैं और इनके फ्रेंड्स कंट्रीब्यूशन सब जो हैं tourist जैसे हैं और एकदम इंटरनेशनल ग्रैंड मास्टर बन चुके हैं ये। अभी तो grand master, international grand master भी बन गए थे एक समय पे, अब इनका थोड़ा ग्राफ आगे पीछे हो, ऐसा तो होता ही है। तो ये प्योर मेहनत नज़र आती है। आगे आते हैं ये हमारे नीको नए जो भी है, ये भी इंडिया से हैं और अलग ही प्रोफाइल है ये, इनका कुछ पता नहीं है ना। चार साल पहले शुरू करे थे और इनका भी ग्राफ जो है three eight D zero One three zero eight problem solve करने के बाद बना है, है ना। तो ये व्यक्ति जो हैं हमारे ग्रैंड मास्टर हैं और इंटरनेशनल ग्रैंड मास्टर भी बन चुके थे ये एक समय पे, अब धीरे कम हो गई इनकी। अब ये देखिए, ये ग्रैंड मास्टर है हमारे, इनका नाम है हेल्दी यूजी। आप इनको जानते होंगे पहले से। ये गूगल के जितने कॉन्टेस्ट होते हैं उसमें भी ये पार्टिसिपेट करते हैं और इंडिया से हमेशा फर्स्ट या सेकंड नंबर पे आते हैं। तो इनका चैनल भी है, आप एक बार सर्च करेंगे तो मिल जाएगा आराम से। तो ये है हमारे red coder grand master healthy UG, ठीक है। तो उत्कर्ष गुप्ता जी के बारे में तो आपको क्या ही बताएं, ये इतने इनकी भी प्योर मेहनत है। इन्होंने बताया था अपनी कैसे मेहनत करी है ना। मैं भी आपको जो पार्ट थ्री है उसमें बताऊंगा उत्कर्ष गुप्ता का तरीका, और साथ में उत्कर्ष गुप्ता का नहीं सभी लोग जो है इसी तरीके से चलते हैं कि कैसे रेड कोडर की मेहनत तक पहुंचते हैं। तो पार्ट थ्री का वेट करें और पार्ट वन नहीं देखा है तो ज़रूर देखें, क्योंकि मैंने आपको वहाँ कलर कॉम्बिनेशंस वगैरह, कलर कोड्स और रेटिंग वगैरह के बारे में बताया था। अगर आप यहाँ तक समझ देख के मोटिवेट हुए हैं तो ज़रूर इस वीडियो को लाइक करें और thank you.
Yeah, okay, wrist so wet I might drown. Bitch, don't talk, you going out town. I done made six half for the whole week. Plug wanna play, then I'm going OT. I just made four, five, seven on what?